आज हम बनाएंगे एक बहुत ही टेस्टी, क्रीमी और एकदम वेलवेटी चॉकलेट मूस। बनाने में ये बहुत ही आसान है और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है ये। तो अगर आपको भी मेरी तरह चॉकलेट बहुत पसंद है ना, तो इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई करें, ये आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले एक बोल में मैं यहाँ ले रही हूँ ढाई बड़े चम्मच कॉर्नफ्लावर। आप इसकी जगह मैदा, कस्टर्ड पाउडर या फिर चावल का आटा भी ले सकते हैं। और साथ में डालेंगे दो बड़े चम्मच कोको पाउडर और आधा कप पिसी हुई चीनी। पिसी हुई चीनी की जगह आप नॉर्मल चीनी भी डाल सकते हैं, बट उसे आप दूध डालने के बाद डालिएगा इसमें। तो इन तीनों चीज़ों को पहले थोड़ा मिक्स करेंगे। और अब मैंने यहाँ पर ये 500 सौ एम एल यानी कि आधा लीटर दूध लिया है। इस दूध को ना हम थोड़ा-थोड़ा करके इसमें डालते जाएंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि इसमें कोई भी लम्स ना रहे। और ये जो दूध है ये नॉर्मल उबला हुआ दूध है, जिसे उबालने के बाद मैंने उसे ठंडा करके यूज़ किया है। तो मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। और अब हम अपने इस मिक्सचर को ना किसी भी सॉस पैन या पैन में डाल लेंगे, बट उससे पहले हम इसे एक बार छान लेंगे ताकि इसमें कोई भी लम्स ना रहे। तो इसके लिए एक छन्नी रखी है एक सॉस पैन के ऊपर मैंने यहाँ। तो आप देख रहे हैं कि ये जो छोटे-छोटे से लम्स हैं इसे अब हम हटा देंगे। और इस मिक्सचर में ना अब हम थोड़े से और इंग्रेडिएंट्स ऐड करेंगे। तो सबसे पहले मैं इसमें डाल रही हूँ आधा कप मलाई। घर की ताज़ी मलाई ली है मैंने यहाँ, जो दूध को उबाल के ठंडा करने के बाद उसके ऊपर आ जाती है ना, वही वाली मलाई यूज़ की है मैंने यहाँ। आप इसकी जगह वैसे फ्रेश क्रीम भी ले सकते हैं। तो इसे थोड़ा मिक्स करेंगे। और साथ ही में ना मैं इसमें एक छोटा चम्मच कॉफ़ी पाउडर डाल रही हूँ। इससे चॉकलेट का फ्लेवर बहुत ही अच्छे से एनहेंस हो जाएगा। बट अगर आपको ये बिल्कुल भी पसंद नहीं है तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। एक पिंच डालेंगे नमक। तो इसे थोड़ा मिक्स करेंगे। और इसके बाद एंड में ना मैं इसमें 100 ग्राम डार्क चॉकलेट डाल रही हूँ। इसकी जगह आप डेयरी मिल्क चॉकलेट भी ले सकते हैं, या फिर अगर आपके पास चॉकलेट नहीं है तो आप कोको पाउडर की क्वांटिटी को भी बढ़ा सकते हैं। तो बस इस सारी चीज़ों को थोड़ा मिक्स करके अब हम इसे पका लेंगे। तो इस सॉस पैन को अब हम रखेंगे लो से मीडियम फ्लेम के ऊपर और इसे अब हम ना इस तरह से लगातार चलाते रहेंगे और इसे तब तक पकाना है जब तक कि ये जो मिक्सचर है ना ये पूरे अच्छे से थिक ना हो जाए। तो बस इसे लगातार इस तरह से चलाइएगा और नीचे तक चलाना है, साइड्स पे भी अच्छे से मिक्स करिएगा क्योंकि कई बार जो कॉर्नफ्लावर है ना वो साइड पे चिपक जाता है। तो थोड़ी देर के बाद ये जो चॉकलेट हमने इसमें डाली थी ना वो अच्छे से मेल्ट हो गई है, इसका कलर भी डार्क हो गया है। तो बस इसी तरह से चलाते रहिए और इसे थिक होने तक पका लीजिए। और इसे मिक्स करने के लिए चाहें तो ये विस्क यूज़ कर सकते हैं या फिर इस तरह से कोई स्पैचुला भी ले सकते हैं। मुझे इससे थोड़ा ज़्यादा कंफर्टेबल लगता है। तो थोड़ी देर तक पकाया मैंने इसे लगातार चलाते हुए और आप देख रहे हैं कि अब ये जो मिक्सचर है ये काफ़ी अच्छे से थिक हो गया है और एकदम कोटिंग कंसिस्टेंसी आ गई है इसमें। बस इसे अभी हमें ना थोड़ा और देर तक पकाएंगे तब तक जब तक इसमें एकदम अच्छे से बबल्स ना आने शुरू हो जाएं। तो थोड़ी और देर तक इसे पकाने के बाद अब आप देख रहे हैं कि इसमें काफ़ी अच्छे से बबल्स बनने शुरू हो गए हैं। तो हमें इसे इस स्टेज तक पकाना है। तो बस इसी के साथ हमारा ये थिक और एकदम क्रीमी सा चॉकलेटी मूस तैयार है। गैस को अब मैंने बंद कर दिया है और आप देख रहे हैं कि ये कितना लशियस लग रहा है ना देखने में।
तो चलिए मूस तो हो गया तैयार। अब इस मूस को ना मैं एक बार छान लूँगी एक छन्नी से, ताकि इसमें अगर बाय चांस कोई भी लम्स रह गए होंगे तो वो भी निकल जाएँ और हमारे पास ना एकदम स्मूथ वेलवेटी सा मूस तैयार हो जाए। वैसे ये छानने वाला स्टेप ऑप्शनल है, आप चाहें तो इसे डायरेक्ट भी सर्व कर सकते हैं। तो मैंने इसे अच्छे से छान लिया है और अब हम अपने इस मूस को सर्व करेंगे। तो उसके लिए मैंने यहाँ पर ये शॉर्ट ग्लासेस यूज़ किए हैं, आप अपना मनपसंद कोई भी ग्लास या बोल ले सकते हैं इसे सर्व करने के लिए। तो अब हम इसमें इसे फिल करेंगे। आप देख रहे हैं कि कितना एकदम क्रीमी और यमी लग रहा है ना ये देखने में। तो इस तरह से इन्हें फिल करने के बाद ना अब हम इन्हें फ्रिज में रख देंगे आधे से एक घंटे के लिए। ये थोड़ा सा सेट भी हो जाएगा और थोड़ा ठंडा हो जाएगा, फिर हम इसे सर्व करेंगे। तो थोड़ी देर के बाद अब हमारा ये चॉकलेटी मूस बिल्कुल अच्छे से तैयार है। फाइनल गार्निशिंग के लिए मैं इसके ऊपर थोड़ा सा कोको पाउडर डस्ट कर रही हूँ, ऑप्शनल है, आप चाहें तो स्किप कर सकते हैं या फिर कोई और गार्निशिंग कर सकते हैं इसकी। तो आप देख रहे हैं कि कितना यमी लग रहा है ये देखने में। तो बस इसी के साथ तैयार है हमारा ये बहुत ही टेस्टी क्रीमी वेलवेटी चॉकलेटी मूस। तो है ना कितना आसान इसे बनाना। आप भी इसे ज़रूर ट्राई करें और मेरे साथ अपना फीडबैक ज़रूर शेयर करिएगा। और इन सारी रेसिपीज़ की पिक्चर्स भी आप मेरे साथ शेयर कर सकते हैं मेरे इंस्टाग्राम अकाउंट पे, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा आपको।
आज हम बनाएँगे ये सिर्फ दो कप दूध के साथ बनी हुई और सिर्फ पंद्रह मिनट में बन जाने वाली एक बहुत ही टेस्टी और एकदम क्रीमी वेलवेटी बिस्कॉफ पुडिंग। देखने में ही आप देख रहे हैं कि कितनी यमी लग रही है ये और बनाने में ये बहुत ही ज़्यादा आसान है, एकदम झटपट से बन जाएगी और बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है ये। ज़रूर ट्राई करिएगा इस रेसिपी को। और हाँ, रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो इस Dessert को बनाने के लिए सबसे पहले हमें लेने हैं बिस्किट्स, जिसके लिए मैंने तो ये सिंपल सा पार्ले जी बिस्किट लिया है। पाँच रुपये वाला एक पैक है ये, जिसमें दस बिस्किट रहते हैं। तो टोटल मैंने तीन पैक्स यानी कि तीस बिस्किट्स लिए हैं। मुझे पार्ले जी पसंद है और ये हर किसी को अवेलेबल भी है, तो मैंने पार्ले जी लिया है। आप इसकी जगह अपना मनपसंद कोई भी और प्लेन बिस्किट ले सकते हैं। अगर आपके पास लोटस बिस्कॉफ वाले बिस्किट्स हो ना तो वो वाले यूज़ करिएगा, उससे ये Dessert और भी ज़्यादा टेस्टी लगेगी। तो इन बिस्किट्स को अब हम एक ग्राइंडर जार में डाल लेंगे और इसे हमें ग्राइंड करके ना इसका एकदम फाइन पाउडर बना लेना है। तो बस बिस्किट्स का पाउडर तैयार हो गया है। अब इसे हम एक बोल में निकाल लेंगे। और इसके बाद अब हम इसमें डालेंगे चार बड़े चम्मच यानी कि तकरीबन तीस ग्राम जितना मेल्टेड बटर। मैंने अमूल सॉल्टेड बटर यूज़ किया है, आप इसकी जगह अनसॉल्टेड बटर ले सकते हो या फिर अगर देसी घी डालना चाहो ना तो वो भी डाल सकते हो। तो इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। और जब ये बटर मिक्स हो जाएगा ना बिस्किट्स में, तब आप देखेंगे कि बिस्किट्स इस तरह से बंधने शुरू हो जाएँगे, यानी कि एक वेट सैंड जैसी कंसिस्टेंसी आ जाएगी इसमें। तो बस हमारे ये बिस्किट्स तैयार हो गए हैं। अब इस Dessert को सर्व करेंगे, जिसके लिए मैं यूज़ कर रही हूँ ये इस तरह के छोटे-छोटे से कांच के बोल्स। मैं इसी में ही इस Dessert को असेंबल करके सर्व करूँगी। ये बहुत अट्रैक्टिव लगती है देखने में।
आपके पास ऐसा कोई कांच के बोल्स नहीं है तो आप नॉर्मल स्टील की कटोरी में भी इसे सर्व कर सकते हो, या फिर इंडिविजुअल बोल्स में सर्व करने की बजाय ना आप एक बड़ा सा कोई भी बोल ले लो, कांच का है तो वो ले लीजिए, नहीं तो स्टील या एल्यूमिनियम कोई भी बोल चल जाएगा और उसमें सारी लेयर्स को सेट करिएगा। इस तरह से एक बोल में सेट करने से आपको टाइम भी कम लगेगा। तो किसी भी तरह से आप इस Dessert को सर्व कर सकते हैं। तो अगर आप भी इस तरह से इंडिविजुअल बोल्स में सर्व कर रहे हैं तो आपको थोड़ा-थोड़ा बिस्किट सब बोल्स में डाल लेना है। और जितनी क्वांटिटी मैं बना रही हूँ इसमें मैंने 5 बोल्स बनाए हैं। तो बिस्किट्स को डाल के हम इसे ऊपर से थोड़ा सा स्मूथ कर लेंगे। आ, इसके बाद हल्का हल्का से इसे पैक कर लेंगे। तो किसी भी फ्लैट सरफेस के साथ, जैसे ये ग्लास की बैक साइड है, हल्का हल्का सा प्रेस करेंगे ताकि बिस्किट्स की एक पैक्ड सी लेयर बन जाए। तो आप देख रहे हैं कि एक लेयर जैसी बन गई है इसमें। तो बस ये लेयर आ गई है। अब हम अपने इन बोल्स को उठाकर ना एक बार फ्रिज में रख देंगे 10-15 मिनट के लिए, ताकि बिस्किट्स की लेयर थोड़ी सी सेट हो जाए और तब तक हम अपने अगले प्रोसेस में चलेंगे। तो अब बनाएंगे हम अपनी इस पुडिंग की सेकेंड लेयर, जो कि है बिस्कॉफ पुडिंग, जिसके लिए एक सॉस पैन में मैं यहाँ पर ले रही हूँ ये 2 कप यानी कि 500 एम एल दूध। और मैंने उबला हुआ दूध लिया है और दूध को उबाल के ठंडा करने के बाद उसके ऊपर जो मलाई आ जाती है ना, वो भी मैं इसी के साथ ही इसमें यूज़ कर रही हूँ। आपके पास कच्चा फुल फैट दूध हो आप वो ले लीजिएगा। अच्छा, इसमें से ना थोड़ा सा दूध हमें एक अलग कटोरी में निकाल कर रख लेना है, जिसे हम बाद में यूज़ करेंगे। और इस पैन वाले दूध में डाल देंगे 1/4 कप या फिर टेस्ट के अकॉर्डिंग चीनी। इसे थोड़ा मिक्स करेंगे और दूध को ना मीडियम फ्लेम के ऊपर थोड़ा सा गर्म हो जाने देंगे। आ, इसके बाद अब ये जो दूध हमने एक अलग कटोरी में निकाल कर रखा था, इसमें हम डालेंगे बिस्कॉफ स्प्रेड। तो इस तरह से ये जो लोटस बिस्कॉफ स्प्रेड मिलता है ना मार्केट में, ये ऑनलाइन भी बहुत आसानी से मिल जाएगा आपको। ये बहुत टेस्टी होता है। इस स्प्रेड को यूज़ कर रही हूँ मैं इसमें, जिसके लिए ना मैंने स्प्रेड को निकाल कर एक बोल में थोड़ा सा माइक्रोवेव कर लिया था ताकि ये इस तरह की लिक्विडी कंसिस्टेंसी में हो जाए और हमें मिक्स करना ईजी हो जाएगा। तो 4 बड़े चम्मच मैं इस स्प्रेड के डाल रही हूँ। आप इसकी क्वांटिटी बढ़ा भी सकते हैं अगर आपको इसका फ्लेवर और भी ज़्यादा पसंद है तो। वैसे ये स्प्रेड ना अपने आप में ही बहुत ज़्यादा टेस्टी है, बहुत ही अच्छी खुशबू आ जाती है इसको खोलने पर ही। अच्छा, स्प्रेड के साथ ही इस दूध में डाल देंगे 4 बड़े चम्मच जितना ही कॉर्नफ्लावर। कॉर्नफ्लावर को मैंने नॉर्मल चम्मच से ही मेजर किया है, जो चम्मच हम घर में रूटीन में चावल वगैरह खाने के लिए यूज़ करते हैं उसी से मेजर किया कॉर्नफ्लावर। अच्छा, ये बोल मुझे थोड़ा सा छोटा लग रहा है तो मैं इन सारी चीज़ों को एक बड़े बोल में शिफ्ट कर रही हूँ। और इसके बाद हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसे पूरे अच्छे से मिक्स कर लेना है ताकि इसमें कोई भी लम्स ना हो। तो बस हमारा ये कॉर्नफ्लावर वाला मिल्क मिक्सचर भी तैयार हो गया है। अब हम चलेंगे दूध की तरफ। तो ये जो दूध हमने गर्म होने के लिए रखा था ना, अब ये भी थोड़ा सा गर्म हो गया है। तो फ्लेम को अब हम बिल्कुल लो कर लेंगे और इसमें डाल देंगे ये कॉर्नफ्लावर और ये स्प्रेड वाला मिल्क। इसे डालते ही अच्छे से इसे मिक्स कर लेना है और इसे अब हम लगातार चलाते हुए पकाएंगे जब तक कि ये मिक्सचर जो है ना ये थिक क्रीमी हो जाएगा और इसमें बबल्स बनने शुरू हो जाएंगे। अच्छा, हो सकता है कि इस तरह से डालने के बाद थोड़े से लम्स बन जाएं इसमें, तो आप इसे लगातार विस्क के साथ चलाते रहिएगा, लम्स अपने आप ही निकल जाएंगे। अगर फिर भी लगे कि लम्स नहीं निकल रहे हैं तो आप एक बार ना इस मिक्सचर को ग्राइंडर में थोड़ा सा चर्न कर लीजिएगा, यानी कि एक बार थोड़ा सा मिक्सर ग्राइंडर में चला लीजिएगा, एकदम स्मूथ हो जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो बस इस तरह से ये जो मिक्सचर है इसे अब हमें पकाना है और हाँ, लगातार चलाते हुए पकाइएगा, पैन के नीचे तक अच्छे से चलाइएगा इसे।
तो तकरीबन 10 मिनट तक पकाया मैंने इसे लो फ्लेम के ऊपर और अब आप देख रहे हो कि मिक्सचर कितना एकदम थिक और क्रीमी हो गया है, एक अच्छी सी कोटिंग कंसिस्टेंसी आ गई है इसमें और मिक्सचर में बबल्स भी बन रहे हैं। तो इतना हमें इसे पका लेना है। तो बस इसी के साथ तैयार हो गई है हमारी ये बिस्कॉफ पुडिंग। ये इतनी ज़्यादा टेस्टी है ना कि इस पुडिंग को आप अकेले भी सर्व करेंगे ना, ये सबको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। तो चलिए गैस को मैंने बंद कर दिया है। अब इस पुडिंग को ना हम सिर्फ 3-4 मिनट के लिए इसी तरह से रखा रहने देंगे ताकि ये हल्की सी ठंडी हो जाए। पूरी तरह से ठंडी नहीं करनी है, नहीं तो ये इसी में ही सेट हो जाएगी। और हाँ, जब आप इसे 3-4 मिनट के लिए रखेंगे ना तो बीच-बीच में चलाते रहिएगा ताकि इसके ऊपर कोई भी ड्राई फिल्म फॉर्म ना हो। तो इसके बाद अब हमने ये जो बिस्किट्स फ्रिज में रखे थे, 10 मिनट हो गए थे, ये भी सेट हो गए हैं। अब हमने ये जो पुडिंग बनाई है, रखे हुए 3-4 मिनट हो गए थे और अब आप देख रहे हो कि और भी ज़्यादा थिक और क्रीमी हो गई है, कितना एकदम वेलवेटी टेक्सचर है इसका। तो अब हम अपनी इस पुडिंग को डाल देंगे इन बिस्किट्स के ऊपर। आप देख रहे हो कि कितना एकदम वेलवेटी टेक्सचर है इसका, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है ये पुडिंग, आप ज़रूर ट्राई करिएगा इसे। तो बस इस तरह से पुडिंग डाल के अब इस बोल्स को आप चाहो तो 15-20 मिनट के लिए फ्रिज में रख दो, पुडिंग थोड़ी सी सेट हो जाएगी, या फिर अगर चाहो तो आप आधे पौने घंटे के लिए किचन काउंटर पर रखे रहने दो। तो मैंने तो 15 मिनट के लिए फ्रिज में रख दिया था, मुझे आज थोड़ी सी जल्दी है, तो बस 15 मिनट में ही ये पुडिंग थोड़ी सी सेट हो गई है, गीली नहीं है अभी। तो इसके ऊपर अब मैं एक फ़ाइनल लेयर दे रही हूँ जिसमें मैं थोड़ा सा और बिस्कॉफ स्प्रेड डालूंगी इसके लिए। तो मैंने यहाँ पर बिस्कॉफ स्प्रेड को थोड़ा सा फिर से माइक्रोवेव में ही माइक्रोवेव कर लिया था ताकि हल्का सा ये मेल्टेड फॉर्म में हो। तो इस तरह से थोड़ा थोड़ा सा स्प्रेड डाल के इसे अच्छे से स्प्रेड कर लेना है, तो एक लेयर आ जाएगी इसकी। आप देख रहे हैं कि कितनी यमी लग रही है ये लेयरिंग इस तरह से देखने में, और ये स्प्रेड अपने आप में ही इतना ज़्यादा टेस्टी है, बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है ये पुडिंग। आ, इसके बाद अब फाइनल गार्निशिंग कर लेंगे। अच्छा, इसके लिए ना गार्निशिंग के लिए दो तरीके मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। सबसे पहला तरीका, जो बिस्किट्स हमने क्रश किए थे ना, उसमें से मैंने एक चम्मच जितना बिस्किट अलग रख लिया था, उसी क्रश्ड बिस्किट्स के साथ ही मैं इसे गार्निश कर रही हूँ। आप चाहो तो इस तरह से गार्निश कर सकते हो, या फिर सिंपल से आप एक बिस्किट लीजिए और इस तरह से सेंटर में रख दीजिए। तो इस तरह से मैं दो तरीके बता रही हूँ आपको गार्निशिंग के, आपको जैसे पसंद हो वैसे गार्निश कर लीजिएगा। और इसी के साथ अब हमारी ये पुडिंग वाले बोल्स तैयार हो गए हैं। अब बस इसे आधे पौने घंटे के लिए फ्रिज में रख दीजिए ताकि ये थोड़ी सी सेट होकर ठंडी हो जाएगी और फिर इसे सर्व करेंगे। तो थोड़ी देर तक फ्रिज में रखने के बाद अब फाइनली हमारी ये बिस्कॉफ पुडिंग सेट हो गई है। बहुत ही ज़्यादा यमी बनी है ये, और आप देख रहे हो लेयरिंग कितनी अच्छी लग रही है इसकी देखने में। जितनी ये देखने में अच्छी लग रही है ना, खाने में उससे कई ज़्यादा टेस्टी लगती है ये। तो अब आप भी ट्राई करिए इस पुडिंग को, आपको ये बहुत पसंद आएगी और बहुत ही जल्दी झटपट बनकर तैयार हो जाती है ये। और हाँ, इसे ट्राई करके ना अपना फीडबैक मेरे साथ ज़रूर शेयर करिएगा। पिक्चर्स इन सारी रेसिपीज़ के आप मेरे इंस्टाग्राम पे शेयर कर सकते हो, और रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।
आज हम बनाएंगे एक बहुत ही टेस्टी Dessert जो कि है हमारी ये कस्टर्ड पुडिंग। खाने में ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है और बनाने में तो इतनी आसान है कि मानो बच्चों का काम है। और ये रेसिपी मेरी मॉम की स्पेशल रेसिपी है, तो आप इसे ज़रूर ट्राई करिएगा और सच मानिए ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।
तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले एक पैन में मैं यहाँ ले रही हूँ 600 सौ दूध। ये नॉर्मल दूध है जिसे उबालने के बाद मैंने ठंडा कर लिया था और इसमें से तकरीबन आधा कप दूध हम एक अलग कटोरी में रख लेंगे और इस कटोरी वाले दूध को हम बाद में यूज़ करेंगे। तो ये जो दूध हमने पैन में लिया है इसमें अब हम थोड़ी चीनी भी ऐड कर लेंगे। मैंने यहाँ पाँच बड़े चम्मच चीनी इसमें ऐड की है, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग रख सकते हैं इसे। अब हम इसे हल्का सा एक बार मिक्स कर लेंगे और इस दूध को हम मीडियम फ्लेम के ऊपर पकाएंगे तब तक जब तक इसमें उबाल ना आना शुरू हो जाए। और एक तरफ हमने ये जो दूध अलग से कटोरी में निकाला था इसमें अब हम डालेंगे कस्टर्ड पाउडर। तो तकरीबन ढाई बड़े चम्मच कस्टर्ड पाउडर डाला मैंने इसमें और इसे हम मिक्स कर लेंगे इस दूध के साथ ताकि इसमें कोई भी लम्स ना रहे। तो इसे मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है और हमारा ये कस्टर्ड मिक्सचर तैयार है। और इधर हमने ये जो दूध उबलने के लिए रखा था इसमें भी अब उबाल आना शुरू हो गया है। अब हम गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो कर लेंगे और इसमें ये कस्टर्ड मिक्सचर डालेंगे। डालने से पहले भी हम इसे एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो इसे मिक्स करने के बाद अब हम इस कस्टर्ड को धीरे धीरे करके इसमें ऐड करेंगे और साथ के साथ इसे मिक्स करते जाएंगे। तो इस तरह से थोड़ा थोड़ा हम इसे डालते जाएंगे और साथ के साथ स्पैचुला से मिक्स करते जाएंगे ताकि इसमें कोई भी लम्स ना आए। तो इसे डालने के बाद अब हम इसे लगातार चलाते रहेंगे और इसे इस तरह से पैन के नीचे तक चलाना है और जो साइड्स पे ये मलाई आ रही है इसे भी हम वापस से इसी दूध में डालते जाएंगे और इसे इसी तरह से लगातार चलाते हुए तब तक पका लेंगे लो मीडियम फ्लेम के ऊपर जब तक कि ये अच्छे से थिक ना हो जाए। तो जैसे अभी इसकी कंसिस्टेंसी एकदम रनी है तो थोड़ी देर तक जब आप इसे पकाएंगे तो आप देखेंगे कि ये अच्छे से थिक हो जाएगा। तो इसे थोड़ी देर तक मैंने लो मीडियम फ्लेम के ऊपर पका लिया है और बीच बीच में मैंने गैस की फ्लेम को थोड़ा मीडियम भी किया था। और अब हमारा ये कस्टर्ड बिल्कुल अच्छे से थिक हो गया है। आप देख रहे हैं कि कैसे ये स्पैचुला को भी अच्छे से कोट कर रहा है। तो एक बार मैं इसकी कंसिस्टेंसी आपको चम्मच से चेक कराती हूँ। तो काफ़ी अच्छे से थिक हो गया है हमारा ये कस्टर्ड। चम्मच को इसने बिल्कुल अच्छे से कोट किया है। और इस स्टेज के ऊपर अगर आप चम्मच की बैक साइड के ऊपर हल्की सी इस तरह से लाइन बनाकर चेक करेंगे ना तो आप देख रहे हैं कि ये जो गैप है ये बिल्कुल ऐसा का ऐसा ही है। तो बिल्कुल इसी तरह की कंसिस्टेंसी का कस्टर्ड बनाना है हमें। तो बस अब हम गैस को बंद कर देंगे और इसे निकाल लेंगे एक बोल में। इससे ज़्यादा हम इसे थिक बिल्कुल भी नहीं करेंगे क्योंकि ठंडा होने के बाद ये और भी थिक हो जाएगा। तो बिल्कुल जैसे हम फ्रूट कस्टर्ड के लिए कस्टर्ड बनाते हैं तो बिल्कुल उतनी कंसिस्टेंसी का बनाना है इसे हमें। और फ्रूट कस्टर्ड की रेसिपी भी आप मेरे चैनल पर चेक कर सकते हैं। तो इस कस्टर्ड को अब हम थोड़ी देर के लिए रख देंगे ताकि ये बिल्कुल अच्छे से ठंडा हो जाए और तब तक हम अपनी बाकी की तैयारी करेंगे। तो उसके लिए मैंने यहाँ पर ये थोड़े से फ्रूट्स लिए हैं जिसे मैंने बारीक काट कर यूज़ किया है, जिसमें मैंने थोड़े से सेब, थोड़ा सा आम और ये थोड़े हरे वाले अंगूर और थोड़ी सी मेरे पास ये चेरी थी जिसके बीज को मैंने निकाल के इसे छोटे टुकड़ों में काट लिया है। तो इसे अब हम डाल लेंगे एक बोल में और इसे मिक्स कर लेंगे। फ्रूट्स आप इसमें अपने मनपसंद कोई भी यूज़ कर सकते हैं, जो भी सीजनल फ्रूट आपके पास अवेलेबल हो वो आप इसमें डाल सकते हैं। बस जो पानी वाले फ्रूट्स होते हैं जैसे कि तरबूज, वो हमें इसमें यूज़ नहीं करना है। तो बस इन फ्रूट्स को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसी के साथ हमारे ये फ्रूट्स तैयार हैं। और एक तरफ मैंने यहाँ ये केक लिया है। मैंने ये बाज़ार का बना हुआ जो केक मिलता है ना हमें मार्केट में, वो लिया है। और ये फ्रूट केक है, आप चाहें तो इसकी जगह चॉकलेट केक भी यूज़ कर सकते हैं। और अगर आपके पास घर का बना हुआ केक है तो वो आप इसमें यूज़ कर सकते हैं, वो ज़्यादा अच्छा लगेगा।
बट क्योंकि मैं आज इसे इंस्टेंट तरीके के साथ बना रही हूँ तो मैंने यहाँ बाज़ार का केक यूज़ किया है। और इधर मैंने थोड़े से बिस्किट्स लिए हैं, मैंने यहाँ डाइजेस्टिव बिस्किट्स यूज़ किए हैं। आप अपना मनपसंद कोई भी बिस्किट यूज़ कर सकते हैं, पार्ले जी, टाइगर बिस्किट्स, जो भी आपको पसंद हो। और थोड़े से हम ड्राई फ्रूट्स लेंगे, जिसमें लंबे बारीक कटे हुए बादाम, काजू, किशमिश और हरा पिस्ता लिया है। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, इसके बिना भी आप इसे बना सकते हैं या आप अपना मनपसंद कोई और ड्राई फ्रूट भी यूज़ कर सकते हैं। तो इधर हमने ये जो कस्टर्ड ठंडा होने के लिए रखा था, अब ये काफ़ी अच्छे से ठंडा हो गया है। और अब आप इसकी कंसिस्टेंसी देख रहे हैं कि कितने अच्छे से थिक हो गया है ये पहले से और भी ज़्यादा। तो बिल्कुल इसी कंसिस्टेंसी का कस्टर्ड रखेंगे हम इसे, क्योंकि हम इसे जब केक के ऊपर डालेंगे तो केक इसे अच्छे से सोक करेगा जब हम इसे हल्का सा पतला रखेंगे। तो बस सारी तैयारी अब हमारी हो चुकी है। अब हम अपनी इन सारी चीज़ों को असेंबल करेंगे। तो उसके लिए मैंने यहाँ ये ग्लास यूज़ किया है। आप चाहें तो इसे बड़े वाले बोल में भी असेंबल कर सकते हैं। तो उसमें बस हमें इसी तरह से लेयर सेट करनी है। तो सबसे पहले हम अपने इस ग्लास में डालेंगे ये केक। तो इस तरह से काफ़ी सारा केक डाल देंगे पहले हम अपने इस ग्लास में, और इसके ऊपर से डाल देंगे ये कस्टर्ड जो हमने अभी बनाया है। तो काफ़ी सारा कस्टर्ड डाल देंगे हम इसमें। तो आप देख रहे हैं कि कस्टर्ड हमने इसीलिए थोड़ा सा पतला रखा है ताकि वो केक में थोड़ा अच्छे से अब्जॉर्ब हो जाए। तो इस तरह से ये कस्टर्ड डालने के बाद अब बारी आती है इसमें ये बिस्किट्स रखने की। तो मैं इस तरह से पूरा पूरा बिस्किट रख रही हूँ। आप चाहें तो बिस्किट को तोड़कर छोटे टुकड़ों में रख सकते हैं या फिर इसे क्रश करके भी इसका पाउडर बना के भी डाल सकते हैं, या फिर आप चाहें तो इस बिस्किट को स्किप करके इसमें फिर से केक की लेयर भी लगा सकते हैं। तो इस तरह से ये बिस्किट्स लगा दिए हमने और इसके ऊपर हम फिर से ये कस्टर्ड डाल देंगे। तो काफ़ी सारा कस्टर्ड डाल दूँगी मैं इसके ऊपर। और एंड में अब हम इसके ऊपर डालेंगे ये फ्रूट्स। तो जो फ्रूट्स हमने अच्छे से मिक्स किए थे अब हम उसके ऊपर डाल देंगे। तो मैं इसमें सिर्फ फ्रूट्स ही डाल रही हूँ, आप चाहें तो फ्रूट्स के ऊपर फिर से कस्टर्ड डाल सकते हैं, बट मैं इसे सिर्फ अब फ्रूट्स के साथ ही फिल करूँगी। तो इस तरह से काफ़ी सारे फ्रूट्स डाल दिए हमने। और अब हमने ये जो ड्राई फ्रूट्स लिए थे ये हम इसके ऊपर डाल देंगे थोड़े से गार्निशिंग के लिए। तो लग रहा है ना बहुत ही ज़्यादा यमी और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है सच में ये। तो इसी तरह से मैंने ये दो ग्लास तैयार कर लिए हैं। और अब हम अपने इन ग्लासेस को ना फ्रिज में रखेंगे तकरीबन तीन चार घंटे के लिए, अच्छे से ठंडा करेंगे और फिर हम इन्हें ठंडा ठंडा सर्व करेंगे क्योंकि ये ठंडा ही ज़्यादा अच्छा लगेगा। तो मैंने इसे चार पाँच घंटे के लिए फ्रिज में रख दिया था और अब हमारे ये कस्टर्ड पुडिंग बिल्कुल अच्छे से तैयार है। बहुत ही ज़्यादा यमी लग रही है ये देखने में भी और खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। और आसान देखा आपने कि कितना ज़्यादा था इसे बनाना। तो आप इसे ज़रूर ट्राई करिएगा और कैसी लगी आपको ये रेसिपी मुझे बताना ना भूलिएगा। और अगर आपको ये पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।
आज हम बनाएंगे मैंगो के साथ एक बहुत ही टेस्टी Dessert जो कि है मैंगो मूस। एकदम स्मूथ और वेलवेटी टेक्सचर रहता है इस मैंगो मूस का और बिल्कुल सिंपल से इंग्रेडिएंट्स यूज़ करेंगे हम इसमें। तो अगर आपको आज की ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।
तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ लिया है एक आम। वज़न के अकॉर्डिंग ये तकरीबन 250 ग्राम का एक आम था जिसका पल्प मैंने निकाल लिया है। तो इसे हम डाल लेंगे एक ग्राइंडर जार में। अगर कप्स के अकॉर्डिंग मैं बताऊं तो ये तकरीबन एक कप आम का पल्प है। तो इस आम के पल्प के साथ मैं यहाँ पर तीन बड़े चम्मच चीनी ऐड कर रही हूँ। चीनी की क्वांटिटी आप अपनी आम की मिठास के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अगर आपका आम अच्छे से मीठा है तो चीनी की क्वांटिटी को आप कम भी रख सकते हैं। तो इसे अब हम ग्राइंड कर लेंगे।
तो इसे मैंने ग्राइंड कर लिया है और हमारा ये मैंगो पल्प बिल्कुल तैयार है। इसे निकाल लेंगे हम एक बोल में। तो एकदम स्मूथ पेस्ट बन करके तैयार हो गया हमारा ये। और अब हम चलेंगे अपनी क्रीम की तरफ। तो उसके लिए मैंने यहाँ ली है आधा कप कोल्ड व्हिपिंग क्रीम और इसे हम व्हिप कर लेंगे तब तक जब तक इसमें स्टिफ पीक्स ना बननी शुरू हो जाएँ। और ये जो क्रीम मैंने यहाँ यूज़ की है ये ऑलरेडी मीठी है, तो मैं इसमें कोई चीनी ऐड नहीं कर रही हूँ। बट अगर आप नॉर्मल वाली क्रीम यूज़ कर रहे हैं जैसे कि अमूल की या फिर नॉर्मल डेयरी क्रीम, तो उसमें आप दो से तीन बड़े चम्मच पिसी हुई चीनी ज़रूर ऐड करिएगा। तो क्रीम को मैंने अच्छे से व्हिप कर लिया है और आप देख रहे हैं कि इसमें स्टिफ पीक्स बन रही हैं। तो इस स्टेज तक हमें अपनी क्रीम को व्हिप करना है। और अब हम इसमें ऐड करेंगे ये मैंगो पल्प जो हमने तैयार किया था। तो थोड़ा-थोड़ा करके हम इसे ऐड करेंगे। तो तकरीबन तीन बड़े चम्मच ऐड किया मैंने पहले इसमें, और फिर हम इसे किसी चम्मच या स्पैचुला से मिक्स कर लेंगे अपनी इस क्रीम में। और फिर से थोड़ा मैंगो पल्प इसमें डालेंगे और फिर से इसे मिक्स कर लेंगे। तो इस तरह से थोड़ा-थोड़ा करके हम इसे ऐड कर लेंगे। तो मैंने ये सारा पल्प इसमें ऐड कर लिया है और इसी के साथ हमारा ये मैंगो मूस तैयार है। इस स्टेज के ऊपर आप इसे एक बार टेस्ट भी करके देख लीजिएगा। अगर आपको इसमें चीनी कम लगे तो आप इसमें पिसी हुई चीनी भी डाल सकते हैं। तो हमारा ये स्मूथ वेलवेटी मैंगो मूस तैयार है। इसे हम दस पंद्रह मिनट के लिए फ्रिज में रख देंगे और तब तक हम अपनी बाकी की तैयारी करेंगे। तो उसके लिए मैंने यहाँ ये दस से बारह मारी गोल्ड बिस्किट्स लिए हैं। मैंने यहाँ प्लेन बिस्किट्स यूज़ किए हैं, आप अपना मनपसंद कोई भी बिस्किट इसमें यूज़ कर सकते हैं। तो इसे मैं डाल लूँगी इस तरह से एक प्लास्टिक के बैग में। आप चाहें तो नॉर्मल प्लास्टिक की जो थैली आती है ना हमारे घर में, उसमें भी डाल सकते हैं इसे। और अब हम इसे एक बेलन से अच्छे से क्रश कर लेंगे। आप चाहें तो इसकी जगह इसे नॉर्मल ग्राइंडर में डाल के भी ग्राइंड कर सकते हैं। तो मैंने इसे अच्छे से क्रश कर लिया है। अब हम इसे निकाल लेंगे एक बोल में। और इन बिस्किट्स में ना अब मैं थोड़ा सा बटर ऐड कर रही हूँ। तो तकरीबन तीन से चार बड़े चम्मच मैं यहाँ मेल्टेड बटर यूज़ कर रही हूँ। मैंने यहाँ अमूल का सॉल्टेड बटर यूज़ किया है। आप कोई भी बटर डाल सकते हैं इसमें, सॉल्टेड या अनसॉल्टेड, या घर का जो वाइट वाला मक्खन होता है ना वो भी आप इसमें डाल सकते हैं। तो इस तरह से ये बटर डाल देंगे हम इसमें और इसे अच्छे से बिस्किट्स के साथ मिक्स कर लेंगे। तो बिस्किट्स भी अब हमारे तैयार हैं। और अब हमने ये जो मूस बनाया था ना, इसे अब हम एक पाइपिंग बैग में फिल कर लेंगे। तो इस तरह का अगर बैग नहीं है आपके पास तो नॉर्मल कोई भी प्लास्टिक की थैली यूज़ कर सकते हैं आप, या फिर इस मूस को आप नॉर्मल चम्मच से भी ऐड कर सकते हैं अपने ग्लास या बोल में, जिसमें भी आप इसे सर्व करेंगे। तो इस तरह से मैंने इसे पाइपिंग बैग में फिल कर लिया है और आगे से हम इसे हल्का सा कट कर लेंगे। तो बस अब हमारी सारी तैयारी हो चुकी है। अब हम इन सारी चीज़ों को असेंबल करेंगे। तो उसके लिए मैंने आज यहाँ इस तरह का ग्लास यूज़ किया है। आप अपना मनपसंद कोई भी ग्लास या बोल यूज़ कर सकते हैं इसे सर्व करने के लिए। तो सबसे पहले हम इसमें डालेंगे ये बिस्किट्स की लेयर जो हमने अभी तैयार की थी। तो इस तरह से दो से तीन बड़े चम्मच बिस्किट्स के डाल देंगे हम इसमें। और डालने के बाद हम इसे ऊपर से ना हल्का सा अच्छे से सेट कर लेंगे। तो इस तरह से बिस्किट्स को सेट करने के बाद अब हम डालेंगे ये मूस। तो इस तरह से ये मैंगो मूस डाल देंगे हम इसके ऊपर। तो लग रहा है ना कितना ज़्यादा यमी, बहुत ही ज़्यादा एकदम वेलवेटी टेक्सचर है इस मूस का।
तो इस तरह से ये मैंगो मूस डाल दिया हमने इसके ऊपर और इसे भी हम हल्का सा चम्मच से सेट कर लेंगे। और फाइनली इसकी गार्निशिंग के लिए मैं इसके ऊपर डाल रही हूँ थोड़े से ये मैंगो चंक्स। तो जब ये स्मूथ वेलवेटी टेक्सचर वाले मूस के साथ ये चंक्स और बिस्किट्स मुंह में आते हैं ना, ये बहुत ही ज़्यादा यमी लगते हैं। तो इसी के साथ हमारा ये मैंगो मूस तैयार है। अब हम इसे एक दो घंटे के लिए फ्रिज में रख देंगे और फिर हम इसे ठंडा ठंडा सर्व करेंगे। तो थोड़ी देर तक इसे फ्रिज में रखने के बाद अब हमारा ये मैंगो मूस बिल्कुल तैयार है। आप देख रहे हैं कि कितना सॉफ्ट, स्मूथ और एकदम वेलवेटी टेक्सचर है इसका। और बिस्किट्स और मैंगो चंक्स के साथ जब हम इसे खाते हैं ना तो ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो कैसी लगी आपको आज की ये रेसिपी मुझे ज़रूर बताइएगा, और अगर आपको ये पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और इसे अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेम्बर्स के साथ शेयर ज़रूर करें।